हलो दोस्तो अगर आपने अपने आइफॉन को iOS 11 में अपग्रेड कर दिया है तो आज मैं बताने जा रहा हूँ कि iOS 11 में जो Nodes Application होती है उसमें आप Document Scanner कैसे यूज़ कर सकते हैं तो इस वीडियो को सुरू से लेकान तक देखते रहिए दोस्तो अगर आपने अपने आइफॉन को iOS 11 में अपग्रेड कर दिया है तो उसके अंदर iOS 11 में जो Nodes Application है उसमें एक Document Scanner Inbuilt है तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि Document Scanner कैसे यूज़ करते हैं तो जब Nodes Application में फर्स्ट टाइम ओपन कर रहा हूँ अभी मैंने iOS 11 में अपग्रेड किया है और फर्स्ट टाइम में नॉट्स अप्लिकेशन ओपन कर रहा हूँ तो आपको कुछ ऐसी स्क्रीन मिल जाएंगी यहां पर फीचर्स दिया गया है कि Document Camera easily scan document directly to your Nodes यानि आप अपने Nodes के अंदर directly document scan कर सकते हैं अपने कैमेरा के थ्रूप कैप्चर करके Continue button प्रेस कर देते हैं तो आप देखेंगे कि मेरी existing Nodes से वह यहां पर आ गई और यहां से मैं नई तो आपको चूस करना है scan document जैसे आप चूस करेंगे तो आपके device में camera active हो जाएगा और जो भी document आप scan करना चाहते हैं Simply आप वह document अपने iPhone के camera के साथ रख दीजिए तो आपने आप वह जो age है वह detect करने का है और यहां पर जो button है वह आपको प्रेस करना है तो अभी मैं अपने device के camera के थूँ आपको बताने जा रहा हूँ कि वह कैसे capture करते हैं जैसे आप यहां पर रखेंगे तो age आ गई और मुझे simply यहां से tap करना है जैसे मैं tap कर लूँगा तो यह document जो है वह capture हो जाएगा अब यहां से में option है retake or keep scan और यहां से में अगर ऐसा लगता है कि boundary अगर आपको कुछ crop करना है manually तो यहां से उसे आप exist कर सकते हैं जैसे आप उसे exist करेंगे तो यह document ready हो जाएगा अभी आप देखेंगे कि यहां पर मेरा जो device था वो cross था इसलिए थोड़ा cross आ रहा है लेक scan अगर आप multiple scan करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं otherwise simply आपको प्रेस करना है save button जैसे save button प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि यहां पर जो location पर आपको करसर था वहां पर यह document आ गया और यहां पर option भी है scan document यानि label भी है तो आपको पता चलेगा कि यह आपने scan document यहां पर embed क किया गया है और यहां पर आप आगे notes वगेरा text लिख सकते हैं लेकिन अब मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आप इसे edit करना चाहे तो कैसे edit कर सकते हैं simply आपको scan document पर टैप करना है जैसे आप करेंगे तो पूरा इंटरफेस है वह editing mode में आ जाएगा यहां पर आप देखें करेंगे कि आप उसे rotate भी कर सकते हैं और साथ में color correction वगेरा की option है जैसे आप उसे on करेंगे तो अलग-अलग यहां पर filters दिये गये हैं grayscale, black and white और photo mode तो अपने इसाब से जो भी है आपको अपने document के इसाब से रखना है वह option रखती जिए और बात में यहां पर crop का option भी है आप चाहे तो उसे आप देखेंगे कि जो original document था उसने वो save कर दिया है आपने पहले जो crop apply किया था वही crop अभी आपको edit करने के लिए दिया गया है आपको कुछ changes करना है तो किजिए अधरवाइस simply done प्रेस कर दीजिए यह आ जाएगा और बात मैं यहां से मैं done प्रेस कर सक scanner के तुरू जाल सकते है उसके लिए आपको कोई अलग application की जरूवत नहीं है जैसे मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि document scanner application होती है लेकिन अब notes के अंदर यह application inbuilt है इसके लिए जरूरी है कि आप अपने iPhone में iOS 11 को update कर दीजिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो उसे like कर दीजिए और चैनल को subscribe नहीं किया है तो उसे भी subscribe कर दीजिए subscribe करने के बाद जो bell का button है उसे भी tap कर दीजिए तो जब भी मैं नया वीडियो अप्लोड करूँगा तुरंद आपको अपने device में उसका post notification मिल जाए गया और आप मेरा नया वीडियो देख पाएंगे